शाह जी ने यहां मेटिक बुला के होम डिपार्ट्परेंट में ये सब दुनों जो हैं दुनों माफ कर दिया अभियंस में रख दिया हैं और जब तक ये आल इंडिया मोटर ट्रांसपोर्ट से नेक्स मेटिक नहीं होगी कोई भी लागू नहीं होगे आपकी चिंता हिट एंड रन केस में जो आपकी चिंता थी कि 10 साल की सजा होगी जुर्माना होगा आपकी चिंता नहीं बलकि हमारी चिंता है आप हमारे परिवार का एक सदस्य हैं और मालक है तो चालक है चालक है तो मालक है ये चिंता का संग्यान एमटीसी ने अपनी जिम्मेदारी को समत्य हुए सई वक्त पर 28 दिसंबर को ही प्रधान मंत्री जी और अमिज शाजी को पत्र लिखकर इसमें क्यार नुक्सान हो सकता है और ये लागू होगा तो क्यार नुक्सान होगा किस तरह देश प्रभावित होगा ये चिंता हमने व्यक्त करा दी थी लेकिन अक्सर देखा जाता है कि सरकार समय पर संग्यान नहीं लेती है वही हुआ जो चिंता हमें थी जो डर था जो भै था वो एक तारीक से दिखने लगा और आपकी चिंता हम दिल्ली में भारत सरकार पर पास लेके आये हैं आज हमें साथ बजे ग्रे मंत्राले ग्रे सचिव भल्ला जी के अध्यक्ष्टा में उच्छ तर्य एम टीसी के पदिकारियों से मिटिंग हुई और आपको सूचित करते हुए हमें ये खुशी है कि 106 इन ब्रैकेट दो में जो 10 साल की सजा है और जुर्माना है वो कानून अब तक लागू नहीं हुआ है वो कानून अब तक लागू नहीं हुआ है और हम आपको पूरा अस्वाशन दिलाते हैं कि ये कानून लागू नहीं होने देंगे आपको कोई चिंता करने की जुरत नहीं है जो भी निरने होगा आपकी चिंत साले में भारा सरकार के पास लेके आ रहे हैं लेके आएंगे आपको एक बार फिर सुचित करना कर रहे हैं कि आपके जो मैंशा है कि दस साल की सजा और जुर्माने का कानून अभी लागू नहीं है अभी लागू नहीं है और हम आपको आस्वाशन दिलाते हैं कि आगे भी हम आप ये कानून लागू नहीं होने देंगे, अगर ये कानून लागू होगा, तो हमारी डेट बॉडी के ऊपर सरकार को चलना पड़ेगा, तो ये कानून लागू कर पाएगी, हम आप से अपील करते हैं कि आपकी चिंता जो मंशा थी, उसका हल निकल चुका है, आप से अपील करते हैं कि अपने वहनों पर आईए, अपने वहन बिना कोई डर के चलाइए, हम पूरी टीम आपके लिए 24 बटा 7, 365 दिन हाजिर हैं, आप से एक पर फिर अपील करते हैं, कि अपने वहनों पर आईए और वहन चलाईए और आपकी चिंताएं दूर हुई हैं बहुत-बहुत धन्यवाद बाल पलकी सिंग चेर्मेन कोर कमेटी और इंडिया मोटर ट्रांसपूर्ट कॉंग्रेस देखिए मैं देखिए मैसेज यह है कि पहले भी हम कहते आए रहे हैं मी सत्रा पैदा करता है और अफिशली हम परिवार का सदस्य हैं यह कानून का विरोध करते थे उनके साथ में खड़े थे हम कंस्ट्रक्टिव डैलोग में विश्वाश रखते हैं और कंस्ट्रक्टिव डैलोग के माध्यम से इसका हल निकला है जो आपको हमने बताया है कि यह यह कानून लागू नहीं है और यह कानून लागू नहीं होने देंगे जो चिंताएं ड्रैवरों की थी ओल इंडिया मोटे ट्रांस्पूर्ट कॉंगरेस हमारे पास लेके आई है उच्छ तर यह मिटिंग हुई है और हम स्पष्ट करना चाते हैं यह सरकार की मैं बोल रहा और इसे आगे हम चर्चा करेंगे और हमें आश्वाशन दिया है और यह हम भी उन से अश्चौट करके कानून आगे भी लागू नहीं होएगा एक प्रकरिया एसका का याद आगे healthy टेखिए सुनियाँ बात यह यह देखिए के मेरी बात सुनिया वो आज चर्टा का विशय नहीं है आज का विशय यह था जो अंगार लगी दे स्कानूल है जो हम हमारा हल निकालना था हमने हल निकाला है कानून आज की डेट में लागू नहीं है और आगे भी लागू नहीं होगा